आज एक बहुत अच्छा सब्जेक्ट के साथ आप लोगों के बीच में हूँ और सब्जेक्ट है दैट इज़ अ फ्रेंडशिप. हम लोग फ्रेंडशिप से कैसे पॉलिसी ले सकते हैं, फ्रेंडशिप क्या है, फ्रेंडशिप क्यों करनी चाहिए और एक इंश्योरेंस एजेंट के लिए फ्रेंडशिप कितना इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में कुछ आज एग्जाम्पल के साथ कुछ बातें हम लोग यहाँ पर करेंगे। एसएमएस आया, उसमें था कि एक बच्चा घर पे लेट आया, तो उसका पिताजी उसको बहुत डांटा, बोलता है नालायक किधर गया था तू? तो उसका बच्चा बोला, बोलता है मैं पापा पढ़ाई करने के लिए मेरे दोस्त के घर पे गया था। इतना बोल के पिताजी बेडरूम में चला गया और बेडरूम में जाके उसने दस दोस्तों को फोन लगाया। दस दोस्तों में से चार दोस्तों ने बोला काका वो इधर ही था, अब भी अब भी गया। तीन दोस्तों ने बोला काका वो इधर था, एक घंटे पहले गया वो। और तीन दोस्तों ने बोला काका मेरे सामने ही पढ़ रहा है, चाहिए तो फोन देता हूं। नीचे लिखा था साले फ्रेंड्स लोग मरवाते अपने को। एसएमएस होता ना, ये जो एसएमएस था उसके पीछे का जो इंटेंशन था वो समझने जैसा था। रियल में इस तरह का इंसिडेंट सिर्फ दोस्तों के साथ ही हो सकता है। हेलो, यस और नो? अगर आप देखो और कोई भी रिलेशन आप ले लो और दोस्ती का रिलेशन ले लो, देखो दोस्ती का रिलेशन कैसा होता है, आप उसके लिए तरसते हो, दोस्त मिल जाए आप सब कुछ भूल जाते हो, आपको दुनिया याद नहीं रहती है, आप एक नशे में आ जाते हो, आपको समय का पता नहीं चलता है। मैं कई बार मेरे दोस्तों के पास में चला जाता हूं, जब भी, भी मुझे कहीं पर भी, आज से पांच साल पहले की मैं बात कर रहा हूं कि जब भी ट्रेनिंग में नहीं था, ट्रेनिंग में थोड़े बहुत जाया करते थे, दीपक भाई लेके जाते थे, स्पीच देते थे, लेकिन उस टाइम पे बिजनेस के ऊपर मैं बहुत काम करता था, बहुत लोगों को मैं मिला करता था। तब कि मैंने पूना के अंदर जो अभी लास्ट लेक्चर दिया उसके अंदर भी मैंने एक मैसेज दिया था, वो पूरा का पूरा जो मैसेज था, शायद हो सकता है तो मैं वो पा-, फाइव पॉइंट्स यहाँ पर आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा, because that was a wonderful five points. कि वो पांच पॉइंट ऐसे थे कि उन, उस पांच पॉइंट ने पांच साल के अंदर मेरे घर पे दस बारह तेरह लाख की गाड़ी को खड़ी कर दी। और उसमें से एक सबसे बड़ा पॉइंट था कि रोज तीन लोगों को मिलना। अच्छा, रोज तीन लोगों को मिलना, कभी ना कभी तो मुझे मालूम है कि अपना दिमाग है ना बड़ा खतरनाक है, उसमें वायरस आ जाता है। जिस दिन मुझे वायरस आता था, मेरे पास एक ही चीज थी, मेरे कॉलेज के दोस्तों के पास चला जाना।
चाहे किसकी फैक्ट्री है उसकी फैक्ट्री पे चला जाता था, चाहे कोई बीएमसी में सर्विस करता है उसके पास चला जाता था, चाहे कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट का क्लास चला रहा है, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट बना है, मेरा दोस्त है, सीए बना है, वो क्लास चला रहा है, बीकॉम ग्रेजुएट बच्चों को पढ़ा रहा है, कहीं उसके पास चला जाता था। जब भी, भी मुझे एक मेरा डायमंड इंडस्ट्री के अंदर एक मेरा दोस्त है, वो डायमंड ब्रोकर है, कभी उसको फोन कर लिया उसके पास चला जाता था। मैंने देखा है कि जब भी जब भी मैं स्टक हुआ हूं वहां पर मुझे मेरे दोस्तों ने बाहर निकाला, दोस्त के पास मैं पहुंच जाता था। और इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं दोस्ती के ऊपर, फ्रेंडशिप के ऊपर आज मैं कुछ बातें बताऊं। आपके जितने ज्यादा दोस्त, आप जितने ज्यादा दोस्त बनाने में एक्सपर्ट बनो, मैं बोलता हूं पॉलिसी बात की बात करो। आप दिन में, मैं बोलता हूं दिन में कम से कम 10-12 लोगों को मिलोगे ना, आपको एक आदमी ऐसा लगेगा और जिसको सुन के आपको लगेगा, आपके दिल की धड़कन बोलेगी यस ये मेरे जैसा है। बस दिन में एक दोस्त आप ढूंढते जाओ और उसके बाद में देखो मिरेकल्स क्या होता है। सिर्फ दोस्ती से क्लाइंट बनेंगे और जो क्लाइंट है उनको दोस्त में कन्वर्ट करो। This is my today's message कि क्लाइंट को दोस्त कन्वर्ट करो और जो दोस्त है उसको क्लाइंट में कन्वर्ट करो। सी जो दोस्त है उसको मैं अगर क्लाइंट में कन्वर्ट करता हूं, आप मुझे बताओ जितने भी दोस्तों ने आपको पॉलिसी दिया है, कुछ भी उनको बताना पड़ा? शायद अगर उसने एक दो सवाल पूछा ना, मेरे कुछ दोस्तों ने पॉलिसी लिया, उन्होंने मेरे को सवाल पूछा, ह्याच्यात काय मिळणार? काही देणार नाही, सही कर, चालेल? बोलते चालेल। चला एक बाजू दोस्त आहे आणि काय मिळणार, जा ठेंगा, मी म्हणतोय म्हणून सही कर। ये दादागिरी आप कहां चला सकते हो बताओ? दोस्त के पास। तो जितने ज्यादा दोस्त उतने ज्यादा बीमे बिकेंगे कि नहीं बिकेंगे? आप कहां पर भी हंसते हुए किसी को स्माइल दिया, किसी के साथ दो मिनट बात कर लिया, उसका नंबर ले लिया, उसका मोबाइल नंबर लिया, दोस्त रेडी हो गया अपने लिए। सो लॉट्स ऑफ फ्रेंड्स हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। और जितनी ज्यादा फ्रेंडशिप, आज मुझे मालूम है यहां पर मितुल और चंदर यहां पर खड़े थे, मैं देखता हूं ये टीम को, अहमदाबाद की हाई परफॉर्मिंग, परफॉर्मिंग टीम है वो। वो छह सात लोग होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, दीपक भाई मैं अहमदाबाद के लिए जब भी हम लोग, उनको पता है कि मुकेश भाई अहमदाबाद आ रहे हैं, दीपक भाई अहमदाबाद आ रहे हैं, वो लोग फ़ोन करते हैं आपको रिसीव करने के लिए हम आ रहे हैं, वो हमको रिसीव करते हैं। रिसीव करने के बाद एयरपोर्ट से बाहर एक सर्कल आता है, वहां पर एक चाय का अड्डा है, एक चाय का दुकान है। ये सात आठ लोग, सात आठ एजेंट सब टॉप परफॉर्मर उधर सब जमा हो गए होते हैं।
हम लोग वहाँ पर खड़े होते हैं, मेरा किसी प्रोग्राम में जाना है या रात को सुबह का प्रोग्राम है, रात को मैं अहमदाबाद पहुँचा हूँ तो वो होटल में लेके जाते हैं। वहाँ पर होटल में रुकने से पहले वहाँ पर चाय हम लोग पीते हैं। आधा घंटा एक घंटा हम लोग जो मजा मस्ती और जो माहौल बनता है, ऐसा लगता है कि वहाँ से निकलने को दिल नहीं करता है। आपका भी आपके लाइफ के अंदर ऐसा सर्कल होगा कि जहाँ पर जाके आपको सुकून मिलता है, आपको मजा आता है, आपको आनंद आता है, आपको लगता है कि यस यहाँ से मेरे को बाहर नहीं जाना है। ऐसा कोई ना कोई तो सर्कल होगा, वो सर्कल को बढ़ाने की जरूरत है, वो फ्रेंड्स सर्कल को बढ़ाने की जरूरत है। जितना सर्कल फ्रेंड्स का आपका लंबा होगा, आप आपके बिजनेस को और अच्छी तरह से आप लोग, कोई किसी दिन आपका टारगेट पूरा करना है, आप दोस्त के पास जाओ, जाके बोलो यार मेरा इतना टारगेट कम पड़ रहा है, ऐसा है एक काम कर, आ, नाम लिख चल, तीन लोगों का नाम देगा, पांच लोगों का नाम देगा। जितने ज्यादा दोस्त आपके होंगे उतने ज्यादा आपको सपोर्टर होंगे। दोस्त को मैं अपने बिजनेस के सपोर्टर, अपने बिजनेस के पिलर मानता हूं मैं, कि मैं जहां जहां मैं अटका हूं तो मेरे दोस्तों ने मेरे को सपोर्ट किया है। मेरा फर्स्ट एमडीआरटी भी मेरे को याद आता है, मेरे दोस्तों ने लास्ट लास्ट में पुशअप किया। हमेशा फर्स्ट एमडीआरटी के लिए सबको पुश करना पड़ता है। फर्स्ट एमडीआरटी मेरा 2000 में जब हुआ, मेरे दोस्तों ने मेरे को पुश किया, उनको लगा यस ये अमेरिका का कोई तो भी डिग्री कर रहा है, ये कुछ तो भी आगे बढ़ रहा है, कुछ अच्छा काम कर रहा है, जॉब छोड़ चुका है। सो, जितने हो सके उतने आप पॉलिसी के लिए बाद में जाओ, लेकिन पहले आज के बाद मेरा मैसेज है, आज के बाद आप घर से बाहर निकल जाओ। और बाहर किस लिए निकलो, कम से कम दोस्ती करेंगे, कम से कम। एक मेरा बहुत फेमस एग्जाम्पल है, मैं बहुत सारे लोगों को दे चुका हूँ, how I can sell the policy, how I can you know friendship कैसे बढ़ाता हूँ, किस तरह से बढ़ाता हूँ। बिग बाजार में हम लोग गए थे फैमिली के साथ में, वहां पर मैंने देखा कि एक बच्चा वहां पे खड़ा था ट्रॉली लेके, और मैं हमेशा जब भी इस तरह से कहीं पर घूमने वगैरह के लिए जाता हूं तो मैं हमेशा डिजिटल कैमरा साथ में रखता हूं, बहुत अच्छी प्रोस्पेक्टिंग होती है। वहां पर एक बच्चा खड़ा था ट्रॉली लेके, मैंने उसकी फोटो खींची, और जैसे ही फोटो खींची देख रहा था सामने एक छह फुट का आदमी खड़ा था। बच्चे की ओर देखा, वो आदमी की ओर देखा, दोनों का चेहरा सेम मिलता जुलता था। मैं समझ गया बाप लगता है। उसको पूछा आपका बच्चा है? चेहरा मिलता जुलता था फिर भी कंफर्म किया, मतलब आप ही का बच्चा है? बोलता है हाँ, थोड़ा आकड़ के बोला। सी how wonderful pose, कितना बढ़िया पोज दिया बच्चा ने, सच्ची में मस्त पोज दिया। एक्चुअली मैं परमिशन लेना चाहिए था, I am extremely sorry, लेकिन शायद परमिशन लेने को रुकता ना तो इतना अच्छा पोज नहीं आता। बोलता yeah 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 nice nice pose, yeah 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 thank you thank you thank you. कोई भी बाप को उसके बच्चे का थर्ड क्लास में से थर्ड क्लास फोटो दिखाओ, उसको अच्छा ही लगने वाला है। ये सब साइकोलॉजी ना आपको इंस्टीट्यूट सिखाएगी। फोटो बघितलं, फोटो देखा, उसके बाद में मैं फटाफट शुरू हो गया। मतलब excuse me, what is your email address? उसने ईमेल एड्रेस फटाक से बताया। मतलब मैं ये फोटो आपको फॉरवर्ड करता हूँ। उसने ईमेल एड्रेस बताया। Sir what is your name? उसने अपना नाम बताया। Sir one more question, what is your mobile number? क्योंकि क्या है ना, ईमेल कई बार जाती है, कई बार नहीं जाती है, मिल पाई नहीं मिल पाई, तो कम से कम फ़ोन के ऊपर कंफर्म कर लेंगे। Yeah yeah sure sure, write it down. Mobile number दे दिया। आप मुझे बताओ, पॉलिसी बेचने के लिए इतनी चीज काफी है कि नहीं है? खत्म। अच्छा, दिन में घर से निकल के कम से कम दस लोगों के डिजिटल फोटो निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते हो? बोलो आप। आप मुझे बताओ, मोबाइल नंबर जिसने नहीं दिया फोटो डिलीट कर डालने का, राइट? सो दस फोटो निकालने का, जिसने नंबर दिया उसका रखने का, नहीं दिया उसको निकाल डालने का, डिलीट कर डालने का। सो अब वेरी सिंपल थिंग। बाद में मैंने क्या किया, वो फोटो ईमेल किया, उसके बाद में उसको फोन किया, फोन करके उसको पूछा फोटो आपको मिली क्या? या या वंडरफुल फोटो, और मेरी वाइफ को बहुत पसंद आया। अरे वाह, very good. Sir by the way मेरा एक हॉबी है, बच्चों का फोटो प्रिंट करके मुझे गिफ्ट देना लोगों को बहुत अच्छा लगता है। जैसे आपने बोला ना आपकी वाइफ को बहुत अच्छा फोटो लगा, मैं गिफ्ट लेके जब आऊंगा वो फोटो फ्रेम में लगा के आऊंगा, कितना आपको अच्छा लगेगा। चलेगा, लेकिन क्यों आप ये तकलीफ, अरे सर क्यों तकलीफ कर रहे हैं सर, बहुत अच्छा लगता है। वो दो तीन बार पूछा लेकिन मैं बता नहीं पाया, मतलब वो तो आऊंगा तब समझेगा तेरे को। पार्टी ने एड्रेस दे दिया। एड्रेस देने के बाद में मैं पार्टी के घर पे गया। घर पे जाके मस्त ढाई सौ साढ़े तीन सौ रुपए का गिफ्ट पैक बनाया था मैंने फोटो फ्रेम में, और वो गिफ्ट उसको दिया वहां पर। फोटो उन्होंने गिफ्ट पैक खोला, फोटो देखा, बहुत अच्छा लगा। पूना में ये बात पे शेयर कर रहा था एक कोर्स के दरमियान, एक पार्टिसिपेंट बड़ा इंटेलिजेंट पार्टिसिपेंट था, हाथ उठाया, हाथ उठा के बोलता है, और पूना वाले बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, हाथ उठाया, हाथ उठा के मेरे को बोलता है, बोलता है सर आप मुझे ये बताओ कि ये फोटो आपको साढ़े तीन सौ में पड़ी, पार्टी को कितने रुपए में पड़ी? मतलब पार्टी को बहुत महंगी पड़ी, फोर्टी थ्री थाउजेंड प्रीमियम, और वो भी बीस साल के लिए। वो पार्टिसिपेंट बोलता है, बोलता है सर शायद दुनिया में एम एफ हुसैन की भी फोटो इतनी महंगी नहीं बिकी होगी।